जय Sri Krishna. परमपिता परमात्मा की कृपा से आप सभी लोग अच्छे होंगे। जब आप अपने प्रभु से, अपने भगवान से जुड़ जाते हैं तो आपके जीवन में शांति और आनंद स्वतः ही आ जाता है। परंतु जीवन में एक बात हमेशा ध्यान रखना कि हर युग का एक नायक होता है, एक अवतार होता है। भगवान हर युग में आते हैं और एक संकेत दे करके जाते हैं। जैसे कि आपने देखा कि त्रेता में भगवान राम आए, उन्होंने अपने जीवन से मर्यादाएं प्रस्तुत की, उन्होंने वचनों को निभाया। पिता अगले दिन राज्याभिषेक होने वाला था, पता चला कि वनवास हो गया है, जंगल जाना है 14 वर्षों के लिए। सहजता से स्वीकार किया, कभी वचनों का उल्लंघन नहीं किया, पिता के वचनों का पालन किया, भाई की मर्यादाओं का पालन किया, पति की मर्यादाओं का पालन किया। जीवन में जितना कुछ हो सका उन सारी मर्यादाओं का पालन यदि किसी ने किया तो भगवान राम ने। उन्होंने अपने जीवन में लाख संकट सहे, बन बन भटका, युद्ध किया, सब कुछ किया, लेकिन ये संकेत दिया दुनिया वालों को कि ये ध्यान रखना कि दुनिया में कोई भी परिस्थिति हो, दुनिया में कोई भी स्थिति हो, कभी मर्यादाएं मत तोड़ना, मर्यादा मत तोड़ना, धर्म मत छोड़ना, गरीबों को मत सताना। ये सारी मर्यादाएं किसने दी? भगवान राम ने ये अपने जीवन से प्रस्तुत किया। आप सभी जानते हैं, क्योंकि कैसी भी स्थिति आई हो, आप प्रसंग भी जानते हैं कि जब पता चला राम को कि माँ पिताजी को डांट के आई है कि मेरा बेटा वनवास नहीं जाएगा, वो तो हमारे पास ही ठीक है, वो हमारे पास ही रहेगा, भले उसे राज्य मत दो। तो पता है राम क्या कहते हैं माँ के पास जाकर के? माँ से कहते हैं कि कहा है जो तुमने धिक्कार, पिता को पूरा है अधिकार, करे आदेश अगर महाराज चिता में कूद पड़ूं मैं आज। कहते हैं माँ तू कैसी बात कर रही है, वो मेरे पिता हैं, यदि वो कहेंगे तो मैं चिता में भी कूद जाऊंगा, ये तो बहुत छोटी सी बात है जंगल जाने की। ऐसे आदर्श पुत्र हुआ करते थे। भगवान राम ने अपने जीवन से मर्यादाएं प्रस्तुत की और ये ध्यान रखना, उन्होंने कहा कि जब ये वचन और मर्यादाएं टूटेंगी तो अनर्थ होगा, और अनर्थ हुआ, महाभारत हुआ नहीं हुआ? उसके बाद त्रेता में राम हुए, उसके बाद महाभारत हुआ द्वापर में। क्यों जानते हैं महाभारत हुआ? क्योंकि वचन और मर्यादाएं तोड़ी गई। अपने ही राज्य में बैठ करके, अपने ही घर में बैठ करके अपने ही लोग अपने ही बहू को निर्वस्त्र कर रहे हैं। ये मर्यादाएं नहीं टूट रही हैं तो क्या टूट रहा है? और जब ऐसी मर्यादाएं टूटेंगी तो ये ध्यान रखना महाभारत होगा। महाभारत मतलब विनाश। जिस भी जगह परिवार की मर्यादाएं तोड़ दो, देखो विनाश होता नहीं होता है। आज जितना परिवार समाज छिन्न भिन्न हो रहा है वो इसलिए नहीं हो रहा है कि उसमें कुछ विकृतियां आ गई हैं या वो लोग बड़े सुलझे हुए लोग नहीं, मर्यादाएं तोड़ दी गई।
जिस कुल परिवार समाज की मर्यादाएं टूट जाएंगी वो ध्यान रखना वो तार तार बिखर जाएगा। कलयुग में कैसे रहना है यदि ये कोई बता सकता है तो Krishna, भगवान Krishna. क्यों? क्योंकि मैंने क्या बताया कि हर युग के एक अवतार होते हैं, वो अपने आने वाले युगों की कहूँ कि अपने उसके बारे में बताते हैं। जैसे त्रेता में भगवान राम आए, उन्होंने कहा कि वचनों का पालन करो, वचन टूटे तो फिर क्या हुआ, महाभारत हुआ। इसी प्रकार भगवान Krishna आए द्वापर में, उन्होंने भी हमें कुछ बातें बताई। अगर उन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो ध्यान रख लेना, कलयुग में आपके जीवन में भी महाभारत होगा, कलह होगी, आपका जीवन दुखमय होगा, आपके जीवन में भी युद्ध अनेक प्रकार के हो सकते हैं, बुराइयों से युद्ध हो सकता है, सारी चीजें लगी रहेंगी। Krishna कहते हैं कि स्थितियां परिस्थितियां कोई भी हो, जीवन में कितनी भी कठिनाइयां हो, जीवन के आयाम कैसे भी हो, कभी योग मत छोड़ देना, कभी ध्यान मत छोड़ देना। Krishna कहते हैं जीवन में ये सारी चीजें तो चलती रहेंगी, युद्ध, लड़ाई, झगड़े, मुकदमे सब चलते रहेंगे, कभी ध्यान मत छोड़ देना। ध्यान जो आप समझ रहे हैं योग वाला, वो ध्यान तो है ही, उसके साथ वो एक बात ये भी कहते हैं कि ये ध्यान रखना कि जिंदगी में कितना ला रहे हो, कितना कमा रहे हो, कितना खर्च कर रहे हो, उसका ज्यादा ध्यान रखना है। ध्यान जो तुम करो सो करो, वो तो ठीक बात है, लेकिन ये ध्यान बहुत आवश्यक है। यदि ये ध्यान टूटा तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। सुबह से शाम तक आप कितना कमा रहे हैं, यदि हिसाब नहीं है तो क्या होगा, दिवालिया निकलेगा। आज आप देखते हैं ना कि जो लोग ये बड़े बड़े रोड वोड बनवाते हैं, लिख दिया जाता है ये इन्हें दिवालिया घोषित किया जाता है। दिवालिया मतलब क्या, उन्होंने अपने जीवन में कोई लेखा जोखा रखा ही नहीं कि हमने कितने कमाए और कितने खर्च कर दिए। जब आपके जीवन में भी ऐसा हो जाएगा कि ध्यान नहीं रहा किसी चीज का कि कितना कमाया, कितना खर्च कर दिया, क्या हुआ, तो ये ध्यान रखना दिवालिया निकलेगा। इसलिए शास्त्रकार कहते हैं कि सोने से पूर्व जीवन में एक अच्छे चिंतन का होना बहुत आवश्यक है, जो हमारे जीवन का निर्माण करता है। तो इसलिए क्या करना, ध्यान नहीं छोड़ना है, ये ध्यान रखो। परिस्थितियां कैसी भी हों, कठिनाइयों कैसी भी हों, लेकिन कठिनाइयों को लांघना सीखो, कठिनाइयों को लांघना सीखो, मुश्किलों को पारना सीखो, घबराओ मत। कोई भी परिस्थिति आए उसमें डट करके सामना करना, ये हमें Krishna सिखाते हैं। और वो कहते हैं, सबसे बड़ी बात जो वो कहते हैं, वो कहते हैं कि दुनिया में ऐसे जीना है, दुनिया में ऐसे युद्ध करना है, ऐसे लड़ना है, ऐसे रहना है कि सज्जनता जीते और दुष्टता हारे। दुनिया में तुम्हें इस तरीके का अपना व्यवहार बनाना है, इतने व्यक्तित्व को इतना मजबूत बनाना है कि दुष्टता हारे और सज्जनता जीते, जीवन को ऐसा बनाना है। फिर एक बात वो और कहते हैं कि दुनिया के बेस्ट लोग इकट्ठे हो जाओ, दुनिया के सर्वश्रेष्ठ लोग इकट्ठे हो जाओ, तुम्हें दुनिया में कोई नहीं हरा सकता है। भले ही तुम मुट्ठी भर हो, पर अगर तुम दुनिया के बेस्ट लोग हो ना तो तुम दुनिया को बदल सकते हो। तुम पूरे भारत में प्रलय ला दोगे, तुम पूरे विश्व में प्रलय ला दोगे, अगर दुनिया के मुट्ठी भर भी लोग इकट्ठे हो गए सज्जन।
दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बेस्ट क्वालिटी के लोग अगर मुट्ठी भर भी इकट्ठे हुए क्रांति ला देंगे। क्रांति नहीं ला दिया? कौरवों के पास कितने 100 तो भाई थे, द्रोणाचार्य कृपाचार्य सारे के सारे थे नहीं थे? पांडव कितने थे? 5, लेकिन क्रांति ला दी। क्यों? दुनिया के बेस्ट लोग उसके साथ इकट्ठे हो गए। बहुत थोड़े लोग थे पांडवों के साथ, लेकिन सब कुछ पलट दिया, क्योंकि बेस्ट आदमी खड़ा है कौन? Krishna. जब जिसके साथ, जिसके जीवन में Krishna है, यही तो शास्त्र कहते हैं कि मित्रता अच्छी कर लो, किनके संग उठ बैठ रहे हो ये आपके जीवन पे बहुत बड़ा प्रभाव डालेगा। जब आपके जीवन की मित्रता अच्छी हो गई तो ये ध्यान रखना कि आप ऊंचे आयामों को तो अपने आप छू लेंगे। जिसके संग भगवान Krishna खड़े हैं, क्या वो कभी हार सकता है? ये जीवन के दो कौड़ी के खेलों में वो हार जाएगा जिसके संग Krishna खड़े हैं? कदापि संभव नहीं है। हमेशा ध्यान रखिए कि भगवान Krishna ने एक संकेत दिया। संकेत क्या दिया? रिश्ते में कोई गलत आदमी आकर बैठ जाए, वो आपका कितना भी प्रिय है, ये ध्यान रखना उसका साथ नहीं देना है। कभी ऐसा ना हो कि कोई आपके ही जीवन में दुर्गुण दुर्व्यसनों का कवच पहन करके, अत्याचार पाप का कवच पहन करके आपका कोई नाता रिश्तेदार बन करके आ जाए और आप उसके पीछे अपना धर्म छोड़ दें, अपना ईमान छोड़ दें। ये सारे कलयुग भगवान ने, Krishna ने कलयुग के लिए ही दिया है कि ये ध्यान रखना, तुम सही रास्ते पे जा रहे हो तो चलते रहना, कभी ऐसा ना हो कि रिश्तेदारी के चक्कर में तुम किसी गलत रास्ते पे पहुंच जाओ। Krishna कहते हैं कि मित्रता टूटेगी कलयुग में। जिनके पास पैसा होगा लोग उनके पास खींचे चलेंगे आएंगे, जिनके पास पैसा नहीं होगा उनसे कोई राम राम करने वाला भी नहीं मिलेगा। उन्होंने वो उदाहरण प्रस्तुत किया सुदामा का उदाहरण देकर के। उन्होंने ये उदाहरण प्रस्तुत किया सुदामा का उदाहरण देकर के। पूरी कथा आप लोग जानते हैं Krishna सुदामा के बारे में। मैं आपको इसलिए ये सारी बात बता रहा हूं क्योंकि Krishna, भगवान Krishna एक समग्रता की बात करते हैं कि जीवन को समग्रता से कैसे जीना है, बुराइयों को कैसे छोड़ना है, संकटों को कैसे लांघना है, जीवन में आगे कैसे बढ़ना है। ये बात यदि कोई करता है, मैनेजमेंट कैसे करना है, ध्यान कैसे करना है, ये बात यदि कोई करता है तो भगवान Krishna. अगर कोई जीवन को सुदृढ़ता और गंभीरता और ईमानदारी और बुद्धिमत्ता से जीना चाहता है तो ये ध्यान रखो भगवान Krishna को जान जाए वो। हमेशा ध्यान रखो, अपने अहंकार को भूल जाओ। आप जिस स्थिति पे हो ये ध्यान रखो, अपने उस स्थिति पे पहुंचने के बाद अहंकारी मत बनना, अपने अहंकार को भूल जाओ। और ये हमेशा जीवन में ध्यान रखो कि भगवान ने आपको ऊंचा उठाया, आपको इस योग्य बनाया, आप दुनिया को ऊंचा उठाएंगे, आप दुनिया को बनाएंगे, आप लोगों की सहायता करेंगे, क्योंकि भगवान ने आपको इस योग्य बना रखा है। आपको भगवान ने योग्य बनाया, फिर भी आप अपनी उस योग्यता का कोई प्रयोग न करें तो ध्यान रखना, योग्यता छीनते देर नहीं लगती है, 2 मिनट लगेगा खाली।
फिर भगवान Krishna आगे कहते हैं कि जीवन में संगीत मत छोड़ देना। अगर बांसुरी को आज किसी ने दिया तो किसने दिया? भगवान Krishna ने। वो कहते हैं कि जिंदगी में संगीत मत छोड़ देना, बांसुरी बजती रहनी चाहिए। बांसुरी कैसी? चैन की बांसुरी, है ना। जिंदगी में चैन की बांसुरी बजती रहनी चाहिए। कहते हैं संगीत मत छोड़ देना। ध्यानी व्यक्ति को जीवन में सरलता के साथ साथ इतना बुद्धिमान और समझदार अवश्य होना चाहिए कि उसे झुकना तो आना चाहिए, परंतु झुकाना भी आना चाहिए। अपने बुद्धि विवेक के दम पे दुनिया के सामने नम्र तो हो सकता है, लेकिन दुनिया को झुकाना भी उसे आना चाहिए। हम एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन एडजस्ट करा भी लेंगे। ये एक बुद्धिमान व्यक्ति के लक्षण है। हमेशा ध्यान रखो, तुम मुझे निभा लो मैं तुम्हें निभा लूंगा। परिवार समाज में रहने का क्या है कि तुम मुझे निभा लो मैं तुम्हें निभा लूंगा, बस बात बन जाएगी। फिर क्या, जीवन में आनंद ही आनंद है। मैं झुकना जानता हूं तो मैं झुकाना भी जानता हूं। मैं एडजस्ट कर लूंगा लेकिन एडजस्ट करवाऊंगा भी। ये बुद्धिमान व्यक्ति के लक्षण है। और भगवान Krishna हमें, इसलिए मैंने ये सारी बातें बताई कि भगवान Krishna पूर्णता की बात करते हैं, और जिस मनुष्य को भी जीवन में आगे बढ़ना है, पूर्णता की ओर जाना है, चैन की बंशी बजानी है, तो भगवान Krishna का अध्ययन अवश्य करें। उनके संकेत जो उन्होंने कलयुग के लिए दिए उनको कुछ धारण करें, जिससे जीवन कहूँ सरलता सहजता से आगे बढ़ता चला जाएगा। इतना ही कह के मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय Sri Krishna.